अपने सिटूप चैनल पर दोस्तों आज मैं पहुंचा हूँ पुर्वी चमपारंजीला के मोतियारी अनुमंडल अंतरगत सिस्वा पंचायत में वहीं सिस्वा पंचायत जहां पे ब्रेड आजेंसी के माद्यम से मुख्य मंत्री ग्राम सोलर स्टीट लाइट योजना का इंस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और नीचे जो बैल आइकन है उसे भी दबा दे ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक असानी से मिलती रहें दोस्तों ब्रेड आजेंसी के द्वारा जो सोलर स्टीट लाइट लगाए गया है इसकी आप ल लाइन निगरानी की जा रही है जो भी लाइट खराब होगा उसे तुरंत पता चल जाएगा और उसे तुरंत ठीक भी कर दिया जाएगा लेकिन ब्रेड आजेंसी का या दावा फेल हो चुका है महज 2-3 मा के अंदर बहुत सारी सोलर स्टीट लाइट खराब हो चुकी है औ और उसे अभी तक ठीक भी नहीं किया गया है 5-10 दिन हो चुके हैं और अभी तक खराब सोलर स्टीट लाइट को ठीक नहीं किया गया है इसके लिए नमुख्या जिम्वार है और नवार सदस क्योंकि इसमें पंचाइट पर नीदियों को उतना ही काम मिला था उनको सिर्फ जगा चीनित कर देना था जहां सोलर एस्टीट लाइट लगाना था उसके बाद ब्रेड आजेंसी के माध्यां से वहां एस्टीट लाइट लगाया गया अब जब लाइट खराब हो रही है तो समय पर ठीक नहीं किया जा रहा है इसके लिए ब्रेड आजेंसी अधिकारियों क तो को जुनियर इंजिनियर और डारेक्टर का नमबर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है वहां से आप नमबर लेकर फोन कल पर बात कर सकते हैं बिहार का पहला पंचायत जहां सोलर स्टीट लाइट योजना पर कार्ज किया गया और वहां जब लाइट खराब ह फिर नमबर वाट में है पांत दिन से खराब है प्रिपदे दिकाड़ी नहीं आया ना कोई मिस्ट्री आया इसके देखने के पूई नहीं से खराब है जो लाइट है कितना नहीं से खराब है अब लोग कोई नमबर वागरा दिया गया है जहां से आफ फोन करके कॉंप्लेंट कर सकते हैं कुछ नहीं है जनकारी कैसे लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और मुख्यमंत्री ग्राम सोलर अस्ट्रीट लाइट यूजना को लेकर आपके मन में कोई विचार हो तो कॉमेंट करके जरूर बताएं और भी बहुत सारी जनकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और नीचे जो बेल आइकन है उसे भी दबा दिता कि हमारे याने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक असानी से मिलती रहें मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तर के लिए